Dosto आज की वीडियो जो मेरी आप देख रहे हो, ये मेरी बगैर चेहरे के देखोगे आप पूरी वीडियो शुरू से लेके एंड तक मेरा इसमें चेहरा आपको दिखाई नहीं देगा, ठीक है। तो आज हम बात करेंगे मसूरी जाने की, मसूरी घूमेंगे भाई साहब, मैं आपको घर बैठे फ्री में घुमाऊंगा, ठीक है। आपको करना क्या है, बस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। बाकी आप मसूरी का पूरा मज़ा आप घर बैठे ले सकते हो यार, पूरी जानकारी आपको मैं इस वीडियो के अंदर दे दूंगा, ठीक है। सबसे पहले हम बात करते हैं मसूरी जाने का खर्चा कितना आएगा। फ़िलहाल मैं आपको शॉर्टकट में बताऊंगा आपको कि हाँ कितना खर्चा आ जाएगा आपको वहाँ घूमने में, जाने में, आने में और खाने पीने से लेकर के कितना खर्चा आ जाएगा। शॉर्टकट में आपको बता देता हूँ। एक 3 दिन का जो खर्चा है वहाँ का, वो एक आदमी का 10,000 से लेकर 15,000 रुपये के बीच में आपका खर्च हो जाएगा। अगर आप चाहते हो कि मैं पूरी वीडियो डिटेल में बताऊं तो वीडियो के नीचे कमेंट ज़रूर करना, ठीक है। मैं पूरी डिटेल में एक वीडियो बना दूंगा। उसके लिए दिल्ली रेलवे स्टेशन से मसूरी तक, Dehradun तक पूरी जानकारी आपको दे दूंगा। फ़िलहाल आज हम मसूरी में घूम रहे हैं। मसूरी में ज़्यादातर मई और जून में जाना पसंद करते हैं लोग। अगर आप जा रहे हो वहाँ पर तो मई और जून के अंदर जाना, क्योंकि वहाँ काफ़ी अच्छा लगेगा आपको घूमने में, ठीक है। पसंद करोगे आप वहाँ जाने में मई और जून के महीने में ज़्यादातर, ठीक है, क्योंकि गर्मी का मौसम होता है और गर्मियों के मौसम में ही लोग हिल स्टेशनों का मज़ा ज़्यादा आनंद लेते हैं। मसूरी की यात्रा का सबसे अच्छा जो समय है गर्मियों के दौरान ही है दोस्तों, ठीक है, क्योंकि वहाँ चिलचिलाती गर्मियों के दौरान होता है ना क्योंकि ये चिलचिलाती गर्मी से वहाँ काफ़ी आराम मिलता है Aprel, मई, जून के महीने के अंदर, ठीक है। तो आप ये 2-3 महीने में जाओगे तो काफ़ी अच्छा रहेगा। बाकी आपको बर्फ़बारी का अगर मज़ा लेना है ना भाई साहब, तो आपको सितंबर से लेके फरवरी के लास्ट महीने तक आप वहाँ जा सकते हैं, बर्फ़बारी का मज़ा ले सकते हैं, ठीक है। और आपका रहने का, खाने का, पीने का जो भी है आपका वहाँ मतलब 10,000 से 15,000 रुपये के बीच में लग जाएगा। तो क्या घर बैठे बैठे यार मैं आपको दिखाऊंगा, घुमाऊंगा यार घर बैठे बैठे, क्योंकि फ़िलहाल तो मैं जाता ही हूँ, लेकिन मैं क्या करूँ, गर्मी इतनी पड़ रही है ना दिल्ली के अंदर कि मुझे जाना नहीं पड़ रहा यार, काफ़ी दिक्कत हो रही है। अच्छा, मैं आपको एक बात और बता दूं कि Dehradun से मसूरी 33 किलोमीटर का रास्ता है भाई साहब, ठीक है। अगर Dehradun से आप जा रहे हो मसूरी के लिए तो 33 किलोमीटर आपको पड़ जाएगा, ठीक है। बाय the way Mussoorie अच्छा है या नैनीताल, आपके दिमाग में ये भी सवाल उठता होगा, तो मैं ये भी बता देता हूँ आपको कि मसूरी और नैनीताल अलग अलग हैं, ठीक है। तो मसूरी सबसे ज़्यादा अच्छा है, बर्फबारी का मज़ा लो दिसंबर से फरवरी तक के महीने में जा कर के, ठीक है। और हाँ, नेक्स्ट वीडियो का इंतज़ार करना, घर बैठे आपको मैं घुमाता रहूँगा। अब गर्मी ज़्यादा पड़ रही है, मैं भी ज़्यादा घूमूंगा नहीं, आपको यहीं बैठे बैठे आपको हर जगह के दर्शन कराता रहूँगा, घुमाता रहूँगा। एंजॉय। वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और एक कमेंट जरूर कर देना नेक्स्ट वीडियो के लिए। जब तक के लिए बाय बाय।